अखिलेश के बयान पर चाचा शिवपाल का पलटवार सामने आया है। उन्हें लगता है हम भाजपा में तो तुरंत निकाल दें। ये शिवपाल ने पलटवार किया akhilesh yadav पर। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें लगता है कि हम भाजपा में हैं तो तुरंत ही हमको निकाल दें, अखिलेश चाहे तो पार्टी से निकाल दें। शिवपाल यादव ने यह बड़ा बयान दिया है। सपा विधानमंडल से निकाल दे अखिलेश, और साथ ही बहुत जल्द अगला कदम उठाएंगे। शिवपाल सिंह यादव बार बार ये कह रहे हैं कि वो तैयार हैं, अगला कदम वो जल्द ही उठाएंगे, सही समय पर सही फैसला करेंगे। mulayam singh yadav हमारे साथ हैं, ये शिवपाल सिंह यादव ने कहा है। प्रसपा संगठन के पुनर्गठन पर काम लगातार कर रहे हैं। आजम खान का उत्पीड़न हो रहा है और आजम से मिलने सीतापुर जेल जाएंगे, ये भी शिवपाल सिंह यादव ने बड़ी बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि आजम खान से मिलने के लिए सीतापुर जेल भी जाएंगे।
कई बड़ी बातें इस दौरान शिवपाल सिंह यादव ने कही है। पहली बड़ी बात आजम खान से मुलाकात को लेकर उन्होंने कही। दूसरी बड़ी बात उन्होंने कहा कि अगर akhilesh yadav को ये लगता है कि हम बीजेपी में हैं तो हमें वो विधानमंडल से निकाल दें। दरअसल ये पलटवार उस बयान को लेकर दिया गया है जब akhilesh yadav से सवाल किया गया जयंत चौधरी के पहुंचने को लेकर और शिवपाल की आज लखनऊ पहुंचने को लेकर, तो अखिलेश भड़क गए और उन्होंने कहा जो भाजपा के साथ है वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं है। उसका पलटवार शिवपाल सिंह यादव ने अपने बयान के जरिए किया है। सपा विधानमंडल से निकाल दे अखिलेश, अगर akhilesh yadav को ऐसा लगता है, शिवपाल सिंह यादव ने कहा है ये। साथ ही साथ उन्होंने एक बड़ी बात यह कही कि आजम खान का उत्पीड़न हो रहा है, आजम से मिलने वो सीतापुर जेल कभी भी जा सकते हैं। क्या कुछ कहा सुनिए जरा।
कल जब akhilesh yadav से आगरा में पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि भाई जो बीजेपी के साथ है वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं हो सकता। आप विधायक समाजवादी पार्टी के हैं, बीजेपी के साथ तो आप गए नहीं अभी।
राजनीतिक व्यक्ति का गैर जिम्मेदाराना बयान है और अगर ऐसा उनको लगता है तो समाजवादी विधानमंडल दल से शीघ्र निकाल।
वहीं शिवपाल यादव ने akhilesh yadav के बयान पर पलटवार किया। शिवपाल यादव ने साफ साफ कहा कि अगर अखिलेश चाहें तो उन्हें पार्टी से निकाल सकते हैं। आपको बता दें कल akhilesh yadav ने कहा था कि जो भाजपा के साथ है वो हमारे साथ नहीं है।
ए, वो बड़ा सवाल नहीं है। वो देखिए, जो बीजेपी से मिलेगा वो समाजवादी में नहीं रहेगा। ये ये जैन जी से पूछिए, मुझे नहीं पता। ये अच्छी बात है, ये अच्छी बात है मिलना, लेकिन सब ये अच्छी बात है मिलना परिवार से, लेकिन बड़ा सवाल ये है, नहीं मैंने नहीं भेजा।
कल जब akhilesh yadav से आगरा में पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि भाई जो बीजेपी के साथ है वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं हो सकता। आप विधायक समाजवादी पार्टी के हैं, बीजेपी के साथ तो आप गए नहीं अभी।
राजनीतिक व्यक्ति का गैर जिम्मेदाराना बयान है और अगर ऐसा उनको लगता है तो समाजवादी विधानमंडल दल से शीघ्र निकाल।
तो दोनों के बयान आपने सुन लिए हैं और दोनों के बीच में जो खाई है वो कितनी गहरी होती जा रही है वो भी आपने देख लिया। आजम खान को लेकर शिवपाल यादव का बड़ा बयान क्या है वो भी जान लीजिए। आजम खान का उत्पीड़न हो रहा है, शिवपाल सिंह यादव ने यह बड़ा बयान दिया। बहुत जल्द आजम खान से मिलने जेल जाएंगे, ये भी शिवपाल सिंह ने कहा है। यूपी में नए मोर्चे के गठन को लेकर शिवपाल का जवाब, सही वक्त पर सही जवाब देंगे। अब देखिए सही वक्त कब होगा, कब वो वक्त आएगा, इसका इंतजार जो प्रसपा के तमाम कार्यकर्ता हैं, तमाम नेता हैं वो भी कर रहे हैं। और अगला मूव क्या होगा शिवपाल सिंह यादव का, इस पर सभी की निगाहें लगातार टिकी हुई हैं। देखिए अखिलेश के वार का पलटवार तो किया, साथ में आजम खान की भी तारीफ करते हुए दिखाई दी। आजम खान का जिस तरीके से अनदेखी हो रही है समाजवादी पार्टी में आजम खान की, उसका भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जल्द ही मैं जाऊंगा सीतापुर जेल और वहां जाकर करूंगा आजम खान से मुलाकात और सही वक्त पर होगा सही फैसला, इंतजार कीजिए।
तो यह बड़ा बयान दिया गया है। वार पलटवार का दौर शुरू हो चुका है। समाजवादी पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, ये बहुत साफ हो चुका है। एक तरफ अगर देखें तो तमाम बड़े नेता आजम खान और उनके परिवार से मुलाकात करने के लिए पहुंच रहे हैं। शिवपाल सिंह यादव भी कभी भी पहुंच सकते हैं, इसके बारे में उन्होंने खुद जानकारी दी है। और चलिए अब बात करेंगे खबरें ताबड़तोड़ की। और चलिए इसी बीच एक बड़ी खबर मिल रही है, पहले उसका रुख कर लेते हैं। आजम खान को लेकर शिवपाल यादव का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें कि आजम खान का उत्पीड़न हो रहा है, ये कहना है शिवपाल सिंह यादव का। बहुत जल्द आजम खान से मिलने जेल जाएंगे, शिवपाल ने यह कहा। यूपी में नए मोर्चे के गठन को लेकर शिवपाल का जवाब सही सामने आया है। उन्होंने कहा सही वक्त पर सही जवाब देंगे। कहीं ना कहीं जो तमाम नेता हैं वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि यूपी में नया गठबंधन या फिर यूपी में कुछ नया बदलाव हो सकता है, क्योंकि हमने जयंत चौधरी को भी सुना था, उसमें भी उन्होंने यही कहा था कि नए राजनीतिक दल की जरूरत है और कुछ इसी तरीके की बात है शिवपाल सिंह यादव कह रहे हैं और तमाम बड़े नेता मुलाकात कर रहे हैं। देखिए अब क्या कुछ कहा है वो भी जरा सुनिए आजम खान को लेकर शिवपाल सिंह यादव ने।
देखिए, आजम साहब के साथ उत्पीड़न लगातार दो साल से ज़्यादा हो गए जेल में हो रहा है। मुकदमे पे मुकदमे, मुकदमे पे मुकदमे, इतने छोटे छोटे मुकदमे राजनीतिक व्यक्ति पे लगाना उचित नहीं है। उनका परिवार लगातार हमारे संपर्क में है और हम किसी दिन भी आजम भाई से मुलाकात करने जेल में सीतापुर जा सकते हैं।
तो आपने सुना क्या कुछ कहना है शिवपाल सिंह यादव का जब उनसे सवाल किए गए। हमारे संवाददाता अनुभव ने उनसे पूछा, जो सवाल लगातार खड़े हो रहे हैं, जिस तरीके से नाराजगी सामने आ रही है, अलग अलग दल के नेता मुलाकात करने के लिए पहुंच रहे हैं, आजम खान को लेकर हमदर्दी जता रहे हैं, तो क्या ये हमदर्दी सिर्फ आजम खान को लेकर है या फिर ये नाराजगी समाजवादी पार्टी से भी है? ये सवाल सबसे बड़ा है जो बार बार खड़ा हो रहा है। यूपी में नए मोर्चे के गठन को लेकर शिवपाल ने जवाब दिया, सही वक्त पर सही जवाब देंगे। बार बार अपनी बात में यही कहते हुए वो नजर आए कि सही वक्त होगा तो सब पता चल जाएगा।
यूपी की सियासत में इस वक्त अगर सबसे बड़ा कोई सियासी सवाल बना है और कोई सबसे बड़ी सियासी शख्सियत है जिसको लेकर चर्चा हो रही है तो वो शिवपाल सिंह यादव हैं, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, समाजवादी पार्टी के विधायक। चर्चा यही है कि आखिर शिवपाल यादव का अगला कदम क्या होगा। सर, सबसे ज़्यादा चर्चा में इस वक्त आप ही हैं, पिछले बीस पच्चीस दिनों की बात करें, हर कोई यही बात कर रहा है कि शिवपाल सिंह यादव का अगला कदम क्या होगा।
जब उचित समय आएगा उसका आप लोग इंतज़ार करिए, और उचित समय जब आएगा तो हम बुला लेंगे, आपको सब बातें बोल देंगे।
सवाल इसलिए है कि कल जब akhilesh yadav से आगरा में पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि भाई जो बीजेपी के साथ है वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं हो सकता। आप विधायक समाजवादी पार्टी के हैं, बीजेपी के साथ तो आप गए नहीं अभी,
राजनीतिक व्यक्ति का गैर जिम्मेदाराना बयान है, और अगर ऐसा उनको लगता है तो समाजवादी विधानमंडल दल से शीघ्र निकाल दें।
आपको निकाल दें, फिर आपका अगला कदम क्या होगा? अभी आप इंतजार कर रहे हैं akhilesh yadav के कदम का, इसीलिए आप अपना कदम नहीं बता रहे।
देखिए, उचित समय जब आएगा तब हम आपसे बात करके सब चीज़ें बता देंगे। और
नहीं, आप आपकी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात हुई, फिर आपने नरेंद्र मोदी और
क्या हमारी ये शिष्टाचार भेंटें हैं और भेंटें होनी चाहिए राजनीति में।
होनी चाहिए, उसके सियासी मायने बहुत निकल रहे हैं। उसमें तो akhilesh yadav को ये लग रहा है कि आपने बीजेपी ज्वाइन कर ली है।
अब सियासी मायने तो देखिए, अगर इनको समझते हैं शिष्टाचार भेंट को तो हमारे प्रति तुरंत कार्रवाई कर दें,
आप कह रहे हैं कि वो तुरंत कार्रवाई करें आपके खिलाफ और आप उसके लिए तैयार हैं।
हम तैयार हैं।
जिस तरीके से आजम खां अलग थलग पड़े हुए हैं, तमाम लोग उनके समर्थन में इस्तीफा दे रहे हैं, आप विधायक समाजवादी पार्टी के हैं और आपके पुराने साथी हैं आजम खां, उनकी स्थिति को लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, आजम साहब के साथ उत्पीड़न लगातार दो साल से ज़्यादा हो गए जेल में हो रहा है। मुकदमे पे मुकदमे, मुकदमे पे मुकदमे, इतने छोटे छोटे मुकदमे राजनीतिक व्यक्ति पे लगाना उचित नहीं है। उनका परिवार लगातार हमारे संपर्क में है और हम किसी दिन भी आजम भाई से मुलाकात करने जेल में सीतापुर जा सकते हैं।
आप जाएंगे तो ऐसा तो नहीं कि वो भी नाराज हैं, आप भी नाराज हैं, तमाम और लोग भी नाराज हैं, वो नाराज होकर कोई अलग मोर्चा, कोई अलग गुट बनाए।
अब देखिए, ऐसा तो अब आपको देखना होगा, उचित समय आएगा तब निर्णय होंगे। अभी तो उधर से कार्रवाई होने दो,
आप इंतजार कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि उधर से कार्रवाई होगी, लेकिन पहले भी आप पर कार्रवाई नहीं हुई। जब आपने अपनी पार्टी बना ली तब भी आप पे कोई कार्रवाई की नहीं थी akhilesh yadav ने।
चलो अब इंतज़ार करो।
आपने अभी इटावा में कहा कि नया संगठन बनाएंगे, नया संगठन क्या प्रगतिशील समाजवादी पार्टी?
देखिए, चुनाव के बाद समी चुनाव की समीक्षा होती है, चुनाव के बाद संगठन की समीक्षा होती है, पुनर्गठन होता है, तो ये सब काम हमारे चल रहे हैं।
आपको भी लग रहा है कि akhilesh yadav को जिस तरीके से मुखर होकर आजम खां के मामले पर, शर्जील इस्लाम जो पार्टी के विधायक है उनके मुद्दे पर बोलना चाहिए, उन्होंने नहीं बोला,
तो इसके जिम्मेदार हम थोड़े हैं, उनको पूछो जाकर।
उनको बोलना चाहिए।
हाँ, जब पार्टी में जो भी उत्पीड़न हो रहा है तो ज़रूर उसके फेवर में बोलना चाहिए।
तो अगर इस तरह का वो बयान दे रहे हैं, आपको बीजेपी में बता रहे हैं, आपसे ज़्यादा नाराजगी है, आप मनाएंगे भी तब भी आप जाएंगे या नहीं जाएंगे साथ?
अब अगर उनको यही लग रहा है कि नहीं है बीजेपी में है तो तुरंत निकाल दें,
आप उनको कह रहे हैं कि निकाल दें, लेकिन आप बीजेपी में तो है नहीं, पीछे तो हमें प्रसपा का यह बैनर होर्डिंग नजर आ रहा।
निकाल दें। चलो देखे जाओ।
अगला कदम क्या होगा? दो हज़ार चौबीस का आप इंतजार कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं?
देखिए, अपने लोगों से मिल रहे हैं, समीक्षा कर रहे हैं, और हम अपने गठबंधन और जो हमारी पार्टी है थी,
जी
हाँ, इस समय तो नहीं है।
जी अभी भंग है सारी कमेटी,
हाँ, सारी कमेटियां भंग हैं, समीक्षा हो रही है, पुनर्गठन की तैयारी हो रही है, ये हमारा काम चल रहा है।
चल रहा है। अच्छा, जयंत चौधरी कल जब मिलने गए आजम खां के परिवार से तो akhilesh yadav ने कहा कि मैंने नहीं भेजा उनको।
देखिए, ये तो शिष्टाचार भेंट होती रहती है और होती रहना चाहिए।
आप नेताजी से भी मिल के आए थे, उनको आपने ये सारी बातें बताई थी,
अब की बार आपको भी साथ लिए चलेंगे।
तो उन्होंने कुछ कहा इस पर सर? जब आपकी बात हुई तो कुछ कहा इस पर, कुछ कहा?
हम नेताजी हमारे साथ हैं।
आपके साथ है।
हाँ,
और दो हज़ार चौबीस से पहले कोई बड़ा कदम आप उठाएंगे, उसका इंतजार कर रहे हैं या अभी?
अब उस दिन का उचित समय का इंतज़ार करो, उचित समय होगा हम बुला लेंगे आपको, सब बातें बता दें।
ओम प्रकाश राजभर बार बार कह रहे थे कि वो आपसे बात करने आएंगे, आपसे बात कर रहे हैं, वो ये बात क्यों कहते हैं?
अभी तक हमारी भेंट नहीं हुई है और राजनीति में स्थिर रहना चाहिए, छोड़िए ना नेताओं की बातें, छोड़िए ना, स्थिर रहना चाहिए।
वो तो ये कहते हैं हम मना लेंगे, वो हमारे साथ के हैं,
हमारी अभी तक कोई बात ही नहीं हुई और स्थिरता जरूरी होती है राजनीति में।
लेकिन अब आप समाजवादी पार्टी के साथ नहीं रहेंगे, तो आप विधायक, आप खुद इस्तीफा क्यों नहीं दे देते?
अब कार्रवाई तो उनको करना चाहिए। अभी हम तो समाजवादी पार्टी से ही चुनाव लड़े, साइकिल से चुनाव लड़के, उनके चुनाव चिन्ह से चुनाव लड़े, और जब हमें अब जब नहीं
आपने सारी चीज़ें छोड़ दी, आपने संगठन को छोड़ दिया, सबको छोड़ दिया, एक सीट पर आपने कंप्रोमाइज़ किया। और हमने जब भी आपसे बात की आपने यही कहा कि akhilesh yadav को चीफ मिनिस्टर बनाना है, इसीलिए सारी चीज़ें आप छोड़ रहे हैं और सिर्फ एक सीट आपको मिली।
अब नहीं बन पाए। हाँ,
लेकिन आपने तो अपना काम किया।
चलिए, हमने तो जो कर सकते थे किया, लेकिन जब वो हमें समाजवादी पार्टी में नहीं मानते हैं तो जल्दी निकाल दें।
आप कह रहे हैं कि निकाल दें। अगर यही स्थिति रही तो समाजवादी पार्टी का भविष्य क्या देख रहे हैं आप? क्योंकि उसको आपने खड़ा किया है, नेताजी के साथ आपने उस पार्टी को बनाया है।
अब सब लोग देख ही रहे, आप भी देख रहे, हम भी देख रहे, सब लोग देख रहे।
तो बीजेपी नेताओं के संपर्क में आप हैं,
देखिए, अभी तो हमारी कोई ऐसी बातचीत नहीं है, लेकिन शिष्टाचार भेंटें जरूर हैं।
बीजेपी के तमाम मंत्री कह रहे हैं कि उनको तो आना ही हमारे साथ।
अब इंतज़ार करो, इंतज़ार करो।
तो देखिए, बिल्कुल प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो भी अगला कदम होगा उसे वो जल्द उठाएंगे और ये भी कह रहे हैं कि नेताजी यानी mulayam singh yadav अब उनके साथ हैं। कैमरा पर्सन जितेंद्र के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
तो शिवपाल सिंह यादव की पूरी बातें हमने आपको सुना दी हैं। अनुभव ने उनसे बातचीत की और हर एक सवाल पर उन्होंने जवाब दिया, सिलसिलेवार तरीके से पलटवार भी किया है akhilesh yadav पर। खुद अनुभव हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनका सीधे रुख कर लेते हैं। अनुभव, हर एक सवाल जो आपने पूछा वो दर्शकों ने उसका जवाब सुन भी लिया, लेकिन देखिए अब कदम आगे उठाना है शिवपाल सिंह यादव को, अगला उनका मूव क्या होगा सभी को इंतजार है। लेकिन खुद प्रसपा के चीफ वो चाचा नाराज है akhilesh yadav से, लंबे वक्त से ऐसी चर्चाएं चल रही हैं। अब वो घड़ी कब आएगी जब उनको उचित समय लगेगा और कोई बड़ा कदम वो उठाएंगे? खुद Shivpal Singh Yadav wait and watch की स्थिति में दिखाई दे रहे हैं, इसके पीछे की वजह आपको क्या समझ में आ रही है अनुभव?
देखिए, शिवपाल यादव ने अब साफ कर दिया कि समाजवादी पार्टी के साथ तो नहीं रहना है, ये बात तो बिल्कुल क्लियर है। और ये भी कह रहे हैं कि जल्द ही इस बारे में बताएंगे, यानी कुछ ना कुछ उन्होंने फैसला ले लिया है, निर्णय कर लिया है।
हम्म
हाँ, निर्णय को बताएंगे कब ये अभी नहीं वो बता रहे हैं, उसी को उन्होंने थोड़ा सा क्लोज करके रखा हुआ है, क्योंकि फैसला तो उन्होंने मन में ले लिया है और उनको पता है कि उनको अगला कदम क्या उठाना है, पर वो अभी बता नहीं रहे हैं। ये ज़रूर है कि अब जब भी देखिए, उन्होंने कहा कि आजम खान से वो मिलने जाएंगे एक या दो दिन में, हो सकता है कि वो कल ही चले जाएं। और हमने आज सुबह ही अपने दर्शकों को जानकारी दी थी कि दरअसल छह दिन पहले ही शिवपाल यादव आजम खान से मिलने सीतापुर जेल जाने वाले थे, लेकिन अचानक जब चार छुट्टियां एक साथ पड़ गई इसलिए वो नहीं गए। फिर वो इटावा चले गए, कल रात को इटावा से लखनऊ आए हैं। और आज सुबह जब हमने उनसे बात की तो साफ तौर से नाराजगी दिख रही है। वो ये कह रहे हैं कि akhilesh yadav उनको जो विधानमंडल दल है, क्योंकि वो टेक्निकली रूप से अगर विधायक हैं तो समाजवादी पार्टी के विधायक हैं, समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव जीते वो, तो इसलिए वो इंतजार कर रहा है। और अब साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर akhilesh yadav को ऐसा लग रहा है कि वो बीजेपी के साथ हैं तो akhilesh yadav कदम उठाएं, वो फैसला ले, वो उनको निकालें, वो फिलहाल नहीं छोड़ेंगे। वो तो विधायक समाजवादी पार्टी के हैं। हमने उनसे ये भी पूछा कि आप भी तो विधायक हैं, आप चाहिए तो इस्तीफा दे दीजिए। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इंतजार कर रहा हूँ akhilesh yadav के कदम का, और उनको अगर लगता है कि मैं बीजेपी के साथ हूँ तो मेरे खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें। आजम खां का भी हमने सवाल उनसे पूछा तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि आजम खां के साथ जो स्थिति है उस पर बोलना चाहिए, आखिर क्यों नहीं बोल रहे हैं akhilesh yadav. ये भी उन्होंने कहा कि कम से कम अगर उनका उत्पीड़न हो रहा है, दो साल से वो जेल में बंद है, तो जाना भी चाहिए और उस पर बोलना भी चाहिए, इसमें सबको कहीं ना कहीं आवाज़ उठानी चाहिए। तो बहुत सारे इशू हमने ये भी पूछा कि आप तो केवल एक सीट पर मान गए, एक ही सीट पर आप चुनाव लड़े और आपके पार्टी के किसी व्यक्ति को टिकट नहीं मिला।
जी।
तो उन्होंने कहा कि भाई हमने तो वही कहा था कि ये मुख्यमंत्री बनेंगे पर नहीं बन पाए, और हमने तो अपना हंड्रेड परसेंट दिया, हमने तो पूरी कोशिश की कि चुनाव में जीते पर नहीं जीत पाए, और अब उनको ये लग रहा है कि ये बीजेपी के साथ चले गए। तो नाराजगी है और साफ तौर पर अब शिवपाल यादव ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है कि वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं जाने वाले, कोई गठबंधन में वो नहीं रहने वाले। ओम प्रकाश राजभर तमाम सारे दावे करते हैं, हमने उनका भी सवाल पूछा, हमने कहा कि ओम प्रकाश राजभर तो कह रहे हैं कि आपको मना लेंगे। शिवपाल यादव ने कहा कि आज तक तो मिले ही नहीं और राजनीति में स्थायित्व तो जरूरी है और ऐसे नेताओं की बात मत करिए। ये कहा कि ऐसे नेताओं की बात मत करिए। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से स्थिति है, देखिए समाजवादी पार्टी में वो चाहे akhilesh yadav की हम बात कर ले, आजम खां के मुद्दे पे तमाम लोग पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, इस्तीफा दे रहे हैं। इसके अलावा तमाम जो सहयोगी वो तो पहले से ही नाराज है। अब आज जिस तरीके से शिवपाल यादव ने ये बातें कही हैं, जाहिर सी बात है इसका असर पड़ेगा, क्योंकि शिवपाल यादव एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने समाजवादी पार्टी को यहाँ तक लाने में उनकी बड़ी भूमिका रही है। बहुत सारे ऐसे लोग अभी भी समाजवादी पार्टी में जो इस बात को मानते हैं कि हाँ उन्होंने भी पार्टी को आगे ले जाने का काम किया है। तो अब अगर akhilesh yadav ने कल जो बयान आगरा में दिया, आज शिवपाल यादव जिस तरीके से खुलकर बात कर रहे हैं, साफ तौर पर कह रहे हैं कि akhilesh yadav कार्रवाई करें, उनको हटा क्यों नहीं देते।
हम्म
हमने उनसे ये भी पूछा, आप तो पिछली बार भी दो हज़ार उन्नीस के जब चुनाव हुए तब आप तो अपनी पार्टी के बैनर पर लड़े और सिंबल पर लड़े, तब भी akhilesh yadav ने आप पे कार्रवाई नहीं की। उन्होंने कहा नहीं, अब उनको लग रहा है कि akhilesh yadav कार्रवाई करेंगे और वो उसी कार्रवाई का इंतजार कर रहे हैं और शायद वो कार्रवाई जब होगी उसके बाद ही शिवपाल यादव अपना अगला कदम उठाएंगे। पर देखिए एक हमें गुंजाइश ये भी नजर आती है, शिवपाल यादव हो गए, आजम खां हो गए, गठबंधन के कुछ अन्य सहयोगी हो गए, ये हो सकता है एक साथ आ जाएं और हो सकता है कि समाजवादी पार्टी के कुछ विधायक हों जो शिवपाल यादव के संपर्क में हो, जरूरत पड़ने पर वो भी साथ आ जाएं।
जी जी
क्योंकि हमने जब ये सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि अब इसके लिए थोड़ा इंतजार करिए, यानी कुछ इस तरह की भी बातचीत जरूर होगी।
बिल्कुल बिल्कुल अनुभव, बिल्कुल अनुभव।
हो सकता है जब जेल में मिले आजम खान से तो इस पर भी चर्चा हो।
और जो जो ये नए नए संकेत मिल रहे हैं वो उत्तर प्रदेश की सियासत में नए समीकरणों को जन्म दे सकता है, ये हम बार बार कह रहे हैं और हर एक संभावना पर विचार कर रहे होंगे, जाहिर सी बात है शिवपाल सिंह यादव। लेकिन अखिलेश और उनके बीच में ये मनभेद अब सबके सामने है। राजनीति में ये कहा जाता है अनुभव कि मतभेद होने चाहिए, मनभेद नहीं होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर चाचा और भतीजे के बीच में मनभेद की स्थिति उभर करके सामने आ रही है। अनुभव शिवपाल यादव ने जो बड़ा बयान दिया है उसी पर लगातार हम बने हुए हैं। आजम खान का उत्पीड़न हो रहा है, ये भी उन्होंने कहा, और चुन चुन करके उन्होंने हर वार का पलटवार किया है। इसी पर समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मेजर आशीष चतुर्वेदी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आशीष जी, बहुत स्वागत है आपका ABP Ganga पर। सर, सबसे पहला मेरा सवाल ये, अभी सुना आपने शिवपाल सिंह यादव का बयान?
Thank you. मैंने पूरा बयान नहीं सुना है, बस आप ही की बात सुनी।
अच्छा, उन्होंने ये कहा कि अब देखिए akhilesh yadav ने जो कहा था कि जो भाजपा के साथ हैं वो सपा के साथ नहीं हो सकते, अब वो कह रहे हैं कि अगर मैं भाजपा के साथ हूं तो मुझ पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं akhilesh yadav, निकाल दें मुझे बाहर फिर।
देखिए, अखिलेश जी ने जो कहा वो उन लोगों के लिए कहा जो भारतीय जनता पार्टी के साथ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हैं। शिवपाल जी से बहुत बड़ा दिल रखा अखिलेश जी ने हमेशा। जब वो पार्टी छोड़ के भी गए तो वो समाजवादी पार्टी के ही टिकट पे विधायक बने रहे। उन्होंने अपनी अलग पार्टी भी बनाई, लेकिन फिर भी अखिलेश जी ने बड़ा दिल रखते हुए उनकी सदस्यता एक चिट्ठी पे खत्म करा सकते थे, लेकिन खत्म नहीं कराई। उनको भारतीय जनता पार्टी से एक बहुत बड़ा पार्टी का कार्यालय मिला, उनको सुरक्षा मिली भारतीय जनता पार्टी से शिवपाल जी को, तो सब कुछ मिला है उनको।
जी।
तो यदि शिवपाल जी अगर स्वयं जाना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ वो उनके लिए बेहतर होगा। अगर वो उनको लगता है कि उन्हें जाना चाहिए या भारतीय जनता पार्टी उन्हें लेना चाहती है, तो मैं समझता हूँ उनको अपना राजनीतिक कद देखकर बयान देना चाहिए।
लेकिन आशीष जी, आशीष जी उस वक्त पत्रकारों ने सवाल किया था शिवपाल यादव को लेकर akhilesh yadav से, ये मतलब आप लोग आशीष जी ये मान चुके हैं कि शिवपाल सिंह यादव आपके साथ तो नहीं है, भले ही वो भाजपा के साथ हो या ना हो, लेकिन समाजवादी पार्टी के साथ नहीं है शिवपाल सिंह यादव, ये मान चुके हैं आशीष जी?
जी नहीं, हम ऐसा कुछ नहीं मानते हैं। जो हम हम देखिए, हम लोगों का ये मानना है कि हम लोग एक विचारधारा है, समाजवादी विचारधारा है। यदि आप उसमें विश्वास रखते हैं तो आपका यहाँ पे सम्मान है। यदि आप इस विचारधारा में
अच्छा अच्छा आशीष जी, एक एक सवाल शिवपाल सिंह यादव ने यह भी आ, कहा है या फिर पूछा है कि akhilesh yadav आजम खान के जितने भी समर्थक इस्तीफा दे रहे हैं उन पर क्यों नहीं बात करते हैं, आजम खान से मिलने क्यों नहीं जाते हैं या फिर उनके बारे में क्यों नहीं बात करते akhilesh yadav? Shivpal सिंह यादव ने यह कहा है।
नहीं, देखिए, अगर आजम खान साहब को कोई दिक्कत होगी तो वो स्वयं बात कर लेंगे।
जी हम्म
आ, वो उनको शिवपाल जी की जरूरत थोड़ी है आजम खान साहब को कि अगर उनको कोई परेशानी होगी या नाराजगी होगी वो सीधे अखिलेश जी से बात कर लेंगे। उनको कोई नाराजगी नहीं है, उनको कोई वो नहीं है। ये तो कुछ चंद लोग जो उनके इर्द गिर्द हैं वो अपने आप जो राजनीति को आगे बढ़ाने के लिए जो है उनके नाम का इस्तेमाल करते हैं। यदि मुझे आपसे कोई परेशानी होगी तो मैं आपसे कहूंगा ना, कोई और व्यक्ति मेरा नाम लेकर के आपसे थोड़ी बात करेगा।
आशीष जी, यही तो आपत्ति है, जितने भी समर्थकों ने इस्तीफा दिया उन्होंने यही कहा कि मिलने के लिए जाते ही नहीं है akhilesh yadav, सीतापुर जेल में बंद है आजम खान, वहां मिलने के लिए जाते नहीं, आजम खान के उत्पीड़न पर बात नहीं करते हैं, आजम खान के सहयोगियों ने, समर्थकों ने, जितनों ने भी इस्तीफा दिया उस पर बात नहीं करते। हालांकि बहुत शुक्रिया आपका।